Namaskar दोस्तों, इस video में आज हम pivot table के लेसन थ्री के बारे में बात करेंगे। अगर अभी तक आपने लेसन वन एंड लेसन टू नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिए गए हैं, आप जाके वॉच कर सकते हैं। दोस्तों, हम अपने चैनल पे basic Excel, advance Excel, Microsoft Office and computer की जानकारी डिटेल से आपको समझाते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। अगर अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी हर Video की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो आइए दोस्तों, अपने Video की ओर मूव करते हैं। दोस्तों, मैंने आपको लेसन वन में row section and value section के बारे में बताया था डिटेल से। लेसन टू में मैंने आपको कॉलम सेक्शन के बारे में बताया था डिटेल से, और इस Video में हम फिल्टर सेक्शन के बारे में बात करेंगे, जिसके बारे में 80% एक्सेल यूज़र नहीं जानते हैं, और जो 20% एक्सेल यूज़र इस फिल्टर सेक्शन के बारे में जानते हैं तो वो इतने डिटेल से नहीं जानते कि किस सिचुएशन में इसका यूज करेंगे। तो इस Video में हम आपको डिटेल से समझाने वाले हैं। अगर आपको pivot table के बारे में आता भी है तो ये Video आपके लिए काफ़ी लाभदायक होने वाली है। तो Video के अंदर लास्ट तक बने रहेगा, एक एक पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो Video को स्किप मत करिएगा। तो दोस्तों, हम सबसे पहले एम्प्लॉय नेम पे क्लिक करेंगे। एम्प्लॉय नेम पे हमने जैसे क्लिक किया तो ये हमारा टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट को एक्सेल क्या करता है, बाय डिफ़ॉल्ट हमारा रो सेक्शन में ट्रांसफ़र कर देता है। ये एक्सेल की अपनी बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस जो प्रोडक्ट नेम है इसको हम ले लेंगे कॉलम सेक्शन में। अगर हम अभी इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक हमारा रो सेक्शन में बाय डिफ़ॉल्ट एक्सेल कर देगा, क्योंकि ये टेक्स्ट है जो कि देखने में ऑड लग रहा है, इसलिए हम इसको प्रोडक्ट नेम को उठा के कॉलम सेक्शन में ले आएंगे, ठीक है। अब हमारा देखिए देखने में भी अच्छा लग रहा। अब हम क्या करेंगे, टोटल सेल क्वांटिटी, तो इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो ये हमारा न्यूमेरिक वैल्यू है, तो एक्सेल इसे बाय डिफ़ॉल्ट हमारा वैल्यू वाले सेक्शन में ट्रांसफ़र कर देगा, ठीक है। तो अब आप देखेंगे मोहन ने हमारा वॉशिंग मशीन 42 बेचा है और कूलर 42 बेचा है। डिटेल आ गई आपके सामने, employee wise product wise detail आपके सामने आ गई, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा डेट है, इस डेट को हम क्या करेंगे, उठा के इस फिल्टर सेक्शन में रख देंगे। अब इसका क्या यूज़ है, क्या बेनिफिट्स है, अब आप देखिए। अब मैं इस पे यहाँ पहले सेलेक्ट मल्टीपल आइटम पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे कि डेट के left side check box enable हो चुके हैं। तो सबसे पहले हम इस पे टिक हटा देंगे सारे डेट का। अब मान लीजिए हमें स्पेसिफिक डेट चाहिए तो हम इस पर क्लिक करेंगे, जो हमारा जहां तक आपको लेना है आप ले लीजिए, और ओके करेंगे तो अब आपकी उस स्पेसिफिक डेट की डिटेल्स आ जाएगी एम्प्लॉय वाइज। तो है ना दोस्तों ये कमाल का चीज़। ये तो ये तो मान लीजिए हो सकता है बहुत से एक्सेल यूज़र जानते हो, लेकिन अभी मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो 99% एक्सेल यूज़र नहीं जानते हैं। अब भाई आप देखिए, ठीक है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गए हैं। अब मैं क्या करूँगा इस फिल्टर सेक्शन में, अब आपको यहाँ जितने भी सारे डेट दिख रहे हैं, मुझे इन सारे डेट का डिटेल्स अलग-अलग शीट में चाहिए, है ना। जैसे मान लीजिए हमारा ये जो 2 अप्रैल है, 2 अप्रैल का डेट यहाँ 2 अप्रैल लिख के आ जाए और उसका डिटेल हमारा अलग आ जाए। जैसे अभी हमारे पास, जैसे मैंने 2 अप्रैल सेलेक्ट किया तो अभी आप क्या देख रहे हैं, 2 अप्रैल का हमारा मोहन ने वॉशिंग मशीन सेल किया था, ठीक है, 2 अप्रैल को। तो इसी तरह मुझे हर डेट का डिटेल अलग अलग शीट में आ जाए तो काफ़ी टाइम लगेगा, आप कॉपी पेस्ट करके करेंगे। तो इस सिचुएशन में आप करेंगे क्या, यहाँ ऑल पे क्लिक करिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस एनालाइज वाले टैब पे क्लिक करना है, pivot table पे जाना है, इस ऑप्शन पे जाना है, शो रिपोर्ट फिल्टर पेज पे क्लिक करना और डेट पे क्लिक करके ओके कर देना है। तो अभी आप देखेंगे कि आपकी date wise sheet new sheet create हो चुकी है। अब आप देखिए 2 अप्रैल को देखिए मोहन ने वॉशिंग मशीन बेचा था, यहाँ भी डेट आ गई और यहाँ भी। अब देख रहे हैं कितना कमाल का फीचर्स है ये, आप देख रहे हैं घंटों के काम को आपको मिनटों में कर दिया दोस्तों, है ना दोस्तों कमाल का फीचर्स। मज़ा आया आपको सीख के। अब इस पर आप एक और एग्जाम्पल क्या सेट कर सकते हैं। अब आप क्या कर सकते हैं, मान लीजिए आप पास प्रोडक्ट वाइज टोटल सेल है, ठीक है। अब आपको एम्प्लॉय वाइज डिटेल निकालनी है तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए आपका डेट है यहाँ, ठीक है, डेट है, यहाँ डेट आ गई, प्रोडक्ट आपने यहाँ ले लिया, ठीक है, और टोटल सेल यहाँ हो गई, ठीक है। तो ये आपकी अप्रैल में टोटल सेल है, ठीक है, और ये आपकी मई में टोटल सेल है यहाँ पे, ठीक है। अब मान लीजिए आपको एम्प्लॉय वाइज निकालनी है डिटेल अलग अलग, तो एम्प्लॉय नेम को यहाँ फिल्टर में ले लीजिए और अब देखिए आप क्या होगा, अब आप इस फिल्टर सेक्शन में एनालाइज टैब पे जाइए, pivot table ऑप्शन पे, ऑप्शन में जाने के बाद शो रिपोर्ट फिल्टर पेज पे क्लिक करके ओके कर दीजिए। तो अब अब आपके पास जो डिटेल आएगी, अब आप देख लीजिए एम्प्लॉय वाइज आ गई, यानी मोहन ने अप्रैल में हमारा वॉशिंग मशीन 42 सेल किया था, मई में हमारा मोहन ने 42 कूलर सेल किया था, है ना दोस्तों कमाल की चीज़। अब आप इस तरह प्रिंट आउट ले सकते हैं। ये डेटा तो छोटा है, मैंने एग्जांपल खुद से क्रिएट किया है। अगर आप कहीं काम करेंगे तो हज़ारों लाखों में डेटा होगा, तो कितनी जल्दी काम हो गया दोस्तों, मिनटों में काम हो जाने वाला है आपका। तो इस ट्रिक्स को ज़रूर सीखिएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मुझसे वहाँ मैसेज करके पूछ सकते हैं। सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। तो आशा है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।